इस वीडियो में बात करने वहाँ किस तरीके से Samsung के phone में आप easily जो कि अपने folder को जैसे कि आपके phone में कि कोई phone है और उसमें photos, videos वगरा डाला हुआ या फिर कोई apps वगरा है तो उसको secure कैसे कर सकते हैं तो इस वीडियो के अंदर यही से बात करने वालाओ चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर दीजेगा इसके लिए आप माल लीजे आप यहाँ पे जाते हैं और इस पे किलिक करते हैं यहां पर जाने के बाद आपको यहां पर इंटर्नल एक्टर्नल दोनों इस टोरेज दिखता है पर माल लेजे मैं इसको दवा के रखता हूँ यहां पर तो आपको यहां पर इस तरीके का ओप्संद दिखेगा यहां देख सकते इस तरीके से आप यहाँ पे क्लिक करके दुबारा से शॉर्ट पे क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे इस तरीके कर दिखेगा और यहाँ पे जा करके दुबारा रिसाइकल बिन में जाएंगे तो यहाँ पे जो भी डिलीट किया होगा वो आपको फोटो बगारा दिखेगा तो आपका जो folder है इसी परकार से secure कर सकते हैं चलिए मैं यहाँ पर और किसको करूँ जैसे कि यह picture जो आला है जो मैंने screen short photos वगरा लिया है तो इसको पर click करते हैं click करने के बाद आपको fit से आपको इस तरीके का options दिखेगा तो यहाँ पर more पर click करेंगे तो यहाँ पर move to secure वाले file में इसको move कर सकते हैं और यहाँ पर इस पर agree पर click कर सकते हैं और यहाँ पर turn off flight mode इस पर click करके आपको यह flight mode पहले हटा देता हूँ यह कह रहा है flight mode हटाने के लिए और एक पर दुबारा agree पर click करते हैं और यहाँ पर turn on mobile data तो mobile data on करना पड़ेगा या फिर wifi को connect करना पड़ेगा तो मैं यहाँ पर क्या कर लेता हूँ mobile data on कर लेता हूँ ठीक है उसके बाद यहाँ पर क्लिक करके और इसको secure कर सकते हैं अब यह जो यहाँ पर है ना इसको update कर रहा है यहाँ पर आपका जो email id है उसको secure कर सकते हैं इसको send mail पर क्लिक करेंगे और यह जो folder आपका secure हो जाएगे यहाँ पर email id डालके इसको sign in करना होगा फिलाल मेरा sign in नहीं है तो इस तरीके से आप अपने phone में easily इसको secure कर सकते हैं फ्रेंज वीडियो पसंद रहे तो like कीजिएगा चैनल को subscribe कीजिएगा मिलते ने शुर्य है